प्रदेश का सबसे बड़ा अस्पताल SMS, जहां पे हाल फिलहाल एक नवाचार शुरू हुआ है। हालांकि कॉन्सेप्ट बहुत पहले का था, लेकिन उनको धरातल पे अब उतारा गया है। डॉक्टर अचल शर्मा SMS अधीक्षक हैं, उनके द्वारा ये व्यवस्था लागू की गई है, जहां पर अब मरीजों को दर दर की ठोकरें खाने की मजबूर नहीं होना पड़ेगा। पेशेंट्स को विभिन्न बीमारियों के लिए मल्टी स्पेशलिस्ट डॉक्टरों के पास नहीं जाना पड़ेगा। इन्होंने इस नवाचार शुरू करते हुए एक ऑनलाइन और ऑफलाइन एक टीम बनाई है, विंग बनाया, वहाँ पर ही एक जगह ही सारी सुविधाएं मिल जाएंगी। डॉक्टर अचल शर्मा हमारे साथ मौजूद हैं, जो sms अधीक्षक हैं। मुझे जानते हैं कि पूरी कहानी क्या है, पूरा नवाचार में क्या है। डॉक्टर साहब, पहले तो आपका स्वागत है nagari मीडिया में।
धन्यवाद।
सर, सबसे बड़ा सवाल, आपने एक नवाचार शुरू किया है, पेशेंट जो हैं उनको मल्टी स्पेशलिटी की जो ऑनलाइन ऑफलाइन की सुविधा दी है, क्या है पूरा मकसद और क्या इसमें होना है, बताएं थोड़ा।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मेरा कोई नवाचार नहीं है ये। ये पहले से ही सरकार की तरफ से I H M S system उन्होंने ये सोचते हुए स्टार्ट किया था कि जिसमें पेशेंट्स को कम से कम यहाँ पे भटकना पड़े, और उसी का एक पार्ट है, जैसा कि एक I H M S system integrated health management system है, और उसमें कई मॉड्यूल्स हैं जिसमें पेशेंट्स के लिए राहत मिलती है। हर जगह ऑनलाइन होती हैं सब चीज़ें, चाहे वो रजिस्ट्रेशन लेके आता है, चाहे वो एडमिशन करवाता है, चाहे उसको मेडिसिन दवाई के लिए जाना पड़ता है या कोई इन्वेस्टिगेशन कराने पड़ते हैं। और उसी क्रम में जो रेफरेंस वाली बात आप कह रहे हैं, तो वो रेफरेंस वो ऑनलाइन सिस्टम पे चल रहा था। अभी हाल ही में ए सी एस मैडम जो हमारे यहाँ आई थी, शुभा सिंह जी, उन्होंने भी इस बारे में आदेश जारी किए थे कि भाई जल्दी आपको जो लागू करें, और उसी क्रम में हमने इसको लागू किया है। तो इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि अभी कोई हमने नवाचार, लेकिन ये चल रहा है ऑनगोइंग प्रोसेस, उसको जल्दी हमने इसलिए कि एक एक मॉड्यूल जितनी जल्दी हम लागू करेंगे पेशेंट्स को उसमें राहत मिलेगी। और इसमें यह है कि जो रेफरेंस दिखते हैं, जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स को एक पेशेंट कहीं भर्ती हो जाता है और उसको दूसरे विभाग में राय लेने की ज़रूरत पड़ती है, तो अभी पेशेंट्स को फाइल पे लिख करके दिया जाता है, फिर उस, उस विभाग का डॉक्टर आके देखता है। अब हमने कहा भी पेशेंट्स के अटेंडेंट को नहीं जाना पड़े, इसके लिए ये कि हम ऑनलाइन ही इसको जनरेट करें, जो कि संबंधित विभाग और उसकी इकाई के अंदर वहाँ पे एक जो इकाई प्रमुख होते हैं, वो यूनिट हेड जो होते हैं, और वहाँ के जो अन्य डॉक्टर्स हैं उनके पास मोबाइल पे ही प्राप्त होता है उनको कि भाई ये रेफरेंस है, इस जगह पे है, उनको आके देखना है, और वो आकर के देखते हैं। तो इस, इसलिए एक तो कागज़ पे लिख कर के बार बार भेजने की समस्या नहीं रहती, और इसमें त्वरित काम भी होता है, पेशेंट्स के अटेंडेंट्स को भी इधर से उधर नहीं जाना पड़ता। तो ये दूसरी चीज़ हमने इसमें ये भी रखी थी कि कई बार एक से अधिक विभागों के एक साथ रेफरेंस की ज़रूरत पड़ती है। कुछ विभाग जैसे कि हमारे sms hospital में कुछ विभाग सड़क के दूसरी तरफ दूसरे अस्पतालों में भी हैं, जैसे हम कहेंगे कि गायनी विभाग यहाँ पे अलग hospital है, बच्चों का जेकलोन अलग hospital है, साथ ही साथ नेफ्रोलॉजी गैस्ट्रोलॉजी का अलग hospital है। तो उसमें भी अटेंडेंट्स को एक जगह दूसरी जगह नहीं जाना पड़े, इसलिए इस सिस्टम के तहत हमने ये कहा कि जो एक यहाँ पे सभी संबंधित विभागों के चिकित्सक मौजूद होकर एक साथ पेशेंट को ओपीडी के एक टाइम हमने फिक्स किया जिसमें एक साथ सब लोग उन पेशेंट्स को देख सकें। ये सब इसलिए प्रयास किए जा रहे हैं कि मरीजों को यहाँ पे आने वालों को कम से कम यहाँ पे भागदौड़ करनी पड़े और वो अपने पेशेंट्स को ज़्यादा ढंग से उसकी ट्रीटमेंट करा सकें।
सर, सबसे बड़ी सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि हर एक पेशेंट जो है वो साइन करने में एबल नहीं होता, कहीं पर अनपढ़ पेशेंट भी आते हैं जो अंगूठा लगाते हैं, उस तरह उस प्रकार के पेशेंट को आप किस तरह मैनेज करते हैं?
हाँ, ये बात ज़रूर है कि चूँकि ये राजस्थान का सबसे बड़ा सरकारी जो डॉक्टर जो सरकारी hospital है और यहाँ पे सभी प्रकार के पेशेंट्स आते हैं, निधन भी आते हैं, निर्धन भी आते हैं और उनको या भी जो कम पढ़े लिखे हैं उनको भी, तो हमारे को यहाँ पे जितने भी यहाँ कर्मचारी हैं पहले तो उनको भी उनको ज्ञान देते हैं कि भी उनको क्या करना चाहिए इसमें इस सूरत में, क्योंकि I H M S system में अपने आप में ऐसी बात है कि आने वाले जो ग्रामीण क्षेत्र से आ रहा है उसको समझ में नहीं आएगा क्या करना है। लेकिन हाँ, वो कुछ समय में इस बात को ज़रूर समझ लेता है कि इससे इनको उसको तकलीफ़ कम करने के लिए किया गया है और इसमें बहुत ज़्यादा जटिल नहीं है। जो कर्मचारी हैं उनको ज़रूर समझना पड़ता है कि ऑनलाइन क्या है और कैसे उसमें रेस की जाती है, कोई भी जो अपनी डिमांड रेस की जाती है और उसको जो जैसे मैं आपसे कहूँ कि जैसे किचन से हम उसके लिए जो यहाँ पे भोजन आता है, खाना आता है, वो भी हम ऑनलाइन जनरेट कर रहे हैं, जिससे कि वो वहाँ पे वार्ड में उसी की तरह से आ जाए। इसी इसी में यह है कि हम अब ये भी कर रहे हैं कि जितने भी डीडीसी काउंटर में उसमें भी ऑनलाइन हम कोशिश कर रहे हैं कि ये दवाइयों का जो डिमांड जा रही है, चाहे वो ओपीडी से जा रही है चाहे आउट इंडोर से जा रही है, तो वहाँ से वो पेशेंट के बेड पे वो दवाइयाँ वहाँ पहुँच जाए। इसके क्रम में भी प्रयास जारी है।
सर, विशेष कुछ समस्याएँ, क्योंकि आप कोई भी काम होता है तो सफलतापूर्वक धरातल लाने में समय लगता है, लेकिन हाल फिलहाल जो समस्याएँ इस नवाचार में आ रही हैं कुछ?
देखिए, ये सुधार के लिए एक जो भी हम कोशिश कर रहे हैं लगातार सुधार के लिए, और सुधार ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं होती, वो ऑन गोइंग प्रोसेस है, लगातार चलते रहेंगे। और हमारे को पता है कि हर दिन नई परेशानी भी आएगी। एक इतना बड़ा hospital जो सबसे ज़्यादा यहाँ उत्तर भारत में पेशेंट्स आते हैं, तो उन सबको लेते हुए समस्याएं हमारे सामने ज़रूर आती रहेंगी, समस्याएं कभी ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन हमारा को भी फ़र्ज़ है कि हम इन समस्याओं से डील करें और ज़्यादा से ज़्यादा इन पर कंट्रोल कर पाएँ।
सर, एक अंतिम सवाल आपसे ये कि सरकार का कितना सहयोग रहा हो रहा है अभी हाल फिलहाल आपकी इस पहल में?
मैं अगर कहूँ तो हंड्रेड परसेंट सरकार का, बिना सरकार के सहयोग के तो कुछ ही नहीं होता है। जितनी भी योजनाएं बनती है सरकार के द्वारा ही बनाई जाती हैं, इसके लिए जो भी पैसा लगता है सरकार के द्वारा ही दिया जाता है। और हम भी जैसे सरकारी कर्मचारी हैं और हमारे को हमारा ये कर्तव्य है कि हम सरकार के हर आदेश को, हर योजना को सफल करें।
तो ये थे डॉक्टर अचल शर्मा जो SMS अधीक्षक हैं, उन्होंने साफ साफ कर दिया है कि जिस प्रकार से नवाचार हो गया, एक पहल अच्छी कही गई है, वो बहुत पहले से जारी थी लेकिन अब धरातल पर लाया गया है। ऐसे में इस पहल के अनुसार कहीं भी मरीज को अब मल्टी स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाने के लिए दर दर नहीं भटकना पड़ेगा, अपने पाँव की चप्पल नहीं तोड़नी पड़ेगी। एक ही समय में एक ही जगह पर सब कुछ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से मरीज को अवेलेबल हो पाएंगे। सहयोगी संजय शर्मा के साथ संदीप अग्रवाल, the Nagari media, jaipur.